अरेबल लाइफ, follow your spark कि company में trade करना है और आप assume करते हो कि ये share उपर की तरफ जाएगा या फिर नीचे की तरफ जाएगा और आप उसी direction वाली जो order रहेगी वो आप buy करने के लिए या फिर sell करने के लिए आप आगे बढ़ते हो तो आप order डालने से पहले वो एकदम से जट से उसमें movement दीखने लगते है और आपके direction में वो move होता है मतलब आपने अगर उस price को उपर की तरफ जाने के लिए अगर predict किया हुआ है तो अचानक से उपर जाएगा एकदम से मतलब आप order डालते भी नहीं सिर्फ आप मन में सोचते हो कि आरे यार अभी उपर जाने वाला है और आपको order डालनी पड़ेगी डालनी चाहिए और जैसे ही आप जाते हो mobile लेते हो या फिर order डालनी के लिए बाइ करते हो प्राइस डालते हो और order डालने से पहले पहले वो एकदम सिर्फ पासली उपर जाने लगता है या फिर इसके उल्टा डाउन नीचे की तरफ सेल करते समय यह ऐसा हुआ है ना काफी बार अगर नहीं हुआ है अगर आप बिगिनर हो तो आगे होगा जरूर होगा मतलब यह काफी बार सब लोगों को यह experience कने के लिए मिलता है तो यह बहुत अन्वाइं सी मतलब एकदम से गुस्सा आता है कि यार यह मेरा profit क्यों खा रहा है market को कैसे पता चला है कि मैं buy करने वाला हूँ या फिर sell करने वाला हूँ तो ऐसे experiences आपको या हर किसी को मिलते है तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ एक tip बताता हूँ ऐसे case में आपको थोड़ा सा काम रहना है आपको trade नहीं करना है अगर आपका जो कि भी profit खा जा रहा है market उसे खाने दो seriously guys जब आप उस price पर एकदम जल्दबाजी करके अगर उसमें trade करने का सोचते हो या फिर करते हो आपको profit कम होगा और ज़्यादा risk रहेगी और उसमें losses होने की ज़्यादा chances होते है तो देखिए दोस्तों ये market है stock market मतलब stock market लो या फिर किसी भी market लो market is full of opportunities हर एक second पर आपको नई opportunity दिखेगी और हर एक second गुज़रा हुआ जो second रहेगा उसमें आप आपके लिए या फिर किसी और के लिए काफी सारे opportunities वो खूच चुके होते हैं या फिर miss out हूच चुके होते हैं तो आपको घबराना नहीं कि एक opportunity गई मतलब यार मेरा सब कुछ बूट गया नहीं काफी बार opportunity आपको मिलने वाली है और हर time हर समय मिलेगी सिर्फ आपको ढूणना है आपको सिर्फ ढूणना है और वो तभी मिलेगी जब आपकी mind एकदम से शान्त रहेगी क्योंकि यही important role है आपके patience का mind ही है जो आपको impatient बनाता है और patience से काम लेना चाहिए stock market में जल्दबाजी कभी भी नहीं करने चाहिए जब आप जल्दबाजी करोगे तो आप result देखोगे profit नहीं होगा क्योंकि अच्छे decisions जल्दबाजी में लिये नहीं जाते हाँ ये बात अलग है उनके लिए जो लोग fast thinker है अगर आप internet traders हो और आपको सिर्फ और सिर्फ fast trading करने के लिए fast decision लेने में आपके लिए वो suitable है आपके personality हो ऐसी है समझो fast decision लेने के लिए deep thinker नहीं हो तो आपको internet trading एक best है और उसमें भी sell side अच्छे है ऑके buy side नहीं क्योंकि buy side में market उपर जाने से जाते समय थोड़ा दीरे दीरे जाता है और sell करते समय sell होते समय fastly more होता है और अपको अगर decision लेना है fast decision लेने के लिए आप capable हो और आपके पास internet speed अच्छे है resources अच्छे है और प्रॉपरली power supply भी अगर आता है computer अगर है तो बहुत बड़िया बात है अगर mobile से करें तो ठीक है पर mobile से उतना अच्छा नहीं होता ठीक है पर अगर आपके पास fast decision making की ability है तो आप intraday में आप आराम से जा सकते हो कोई problem नहीं पर अगर आप deep thinker के तरह अगर आप सोचते हो तो आपको intraday से अच्छा delivery आफिक short term सोचना है पर market में हमेशा हर एक के लिए opportunity रहती है ये बात आपके हमेशा दिमाग में रखो ऐसा नहीं है कि अगर दोस्त को मतलब किसी और को अगर opportunity मिली तो आपको नहीं मिलीगी ऐसा नहीं है बिल्कुल हर एक opportunity मिलती है पर सिर्फ आपका डोनने का नजरिया ऐसा होना चाहिए तो जो लोग fast traders है fast thinkers है उनके लिए एक pro tip देना चाहता हूँ अगर आप manually trade करोगे तो आपकी ऐसे ही price mix out हो जाएगी मतलब आप जिस price पे आप लेना चाहते हो उस price पे आप नहीं ले सकते buy या फिस sell तो ऐसे मैं आपको एक pro tip देना चाहता हूँ और एक solution है आप algotating यूज करो आपके खुद के strategies बनाओ खुद के दम पे बनाओ और उसे test करते जाओ back testing और friend testing दोनों भी करते जाओ तभी आपको समझ आएगा कि आपकी जो strategy है वो कैसे काम करती है देखो अगर आप थोड़ा सभी experience आया है आपके पास 2-3 साल का तो आराम से आपके पास एक अच्छी strategy बनाने की ability आ चुकी होगी अगर नहीं आई तो आराम से आ जाएंगी आप सिर्फ थोड़ा सा market को explore कीजे और आपकी जो thought process है उसे एक algorithm की type पे आप solve कीजे मतलब एक mathematical की अगर इस price पे अगर आता है तो क्या decision लोगे आप क्यों इस price पे आप decision लोगे तो ऐसे कौन से parameters ऐसे है जो आपको decision लेने के लिए मजबूर करेंगे मतलब कोई MSD crossover है या moving average crossover है तो ऐसे आपको ये डूणना है कि किस crossover पे आप decision लेते हो या फिर किसकी price उपर जाने तक breakout होने के बाद आप decision ले रहे हो buy करने का या फिर sell करने का तो ये है एक structuredized decision making process तो ऐसे process में आपके लिए एक advantage निकल के आता है कि आप उसे thought process को algorithm की format में आप trading को develop करने के लिए और उसके साथ ही साथ आपका जो broker है, broking का account है तो उसको आप connect कर सकते हो उस algorithm के software के साथ वो एक online software है, सिर्फ आपको strategy बना की रखने है, back testing करके और आपके जो trading के लिए जो API है broker का API, broker से contact करके ले सकते हो API, connect कर सकते हो दोनों चीजों को जैसे ही आप connect करते हो और आपके trading account में पैसे रखते हो आप वहाँ entry point, exit point stop loss point, ये सारी चीज़े आप लगा सकते हो और आपकी जैसे चाहिए वज़से आप strategies develop करके वहाँ आप वहाँ trading कर सकते हो मतलब आपका जो समय है, वो समय काफी समय बज जाता है आपको खुद को trading करने की विल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती, manually trading में काफी सारे गलतियां होते है और जो की algorithmic trading में आप avoid कर सकते हो अगर आपकी strategy अच्छी है तो आप अराम से कमा सकते हो, अगर आपके धीर दर करके बढ़ाने में आपको एक scope मिले नहीं तो क्या होगा आप अगर जादा से जादा अगर आमाउंट पैसो की लालस के लिए अगर आप invest कर रहे हो और trading कर रहे हो और अगर कुछ problem हो जाते है तो आपकी सारी मतलब अमाउंट की काफी सारे percentage उसमें खतम हो जाएंगे मतलब अगर कुछ अगर बड़ा loss होता है 20% का वगरा तो अगर आपने एक अलाक रुपे डाले तो 20,000 उसी एक trade में खतम हो जाएंगे तो आपको थोड़े थोड़े करके आपको बढ़ाने है जैसे जैसे profit निकल के आ रहा है उसके हिसाब से आपको decision लेना है कि कितने बड़ाने है और आप logically सोचो यहाँ emotional की कोई value नहीं है यह market है यहाँ कोई emotion की बिल्कुल भी value नहीं है आप आपके personal life में कितना भी अगर emotion full हो चलेगा बिल्कुल चलेगा पर यहाँ नहीं चलेगा यहाँ आपको greed और fear दोनों की चीजों से आपको खेलने है तो यह सारी चीज़े आपको ध्यान में रखनी है और उसी तरह आपको decision लेने है investment के तो चलिए guys इस वीडियो में इतना है मिलते यह नेस्ट वीडियो में तिल देन तेक केर और बाइब